Hello friend, welcome to my channel. This is Sunil. Weekly market analysis video में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। nifty की वीडियो ऑलरेडी आप लोगों को डिलीवर कर दी जा चुकी है। इस वीडियो में हम banknifty के बारे में बात करने वाले हैं। ये देखने की हमारी कोशिश रहेगी कि नेक्स्ट वीक में banknifty इंडेक्स की क्या वाइडर रेंज निकल के आती है और मंडे का इंट्राडे भी समझने की कोशिश करेंगे। और उसके बाद जो प्रीवियस फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन है उसके बारे में भी थोड़ी सी हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। फिर से मैं बोलना चाहूंगा आपको लोगों को कि अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं है तो वीडियो को लाइक करके आप छोड़ सकते हैं। जब भी आपको टाइम, देखिए आप कोई भी चीज़ सीखना चाह रहे हैं तो उसको अच्छे से सीखने की कोशिश करिए। ये नहीं कि किसी भी वीडियोस को पॉज करके आप स्किप कर करके देख रहे हैं, आपको यहाँ पे कुछ मिलने वाला नहीं है। आप किसी चीज़ में जब तक आप अपना 100% देंगे नहीं, आपको वो चीज़ सीखने को मिल ही नहीं सकती है। कुछ भी पार्ट आप स्किप करते हैं आप फेल हो जाएंगे। चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है। देखिए ट्रेडिंग कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, ट्रेडिंग को लोग सिर्फ कॉम्प्लिकेटेड बना दिए हैं। और आप लोग YouTube पे तरह तरह के मटेरियल, तरह तरह की चीज़ें, मल्टीपल कॉन्सेप्ट देख देख कर एकदम डिस्ट्रैक्शन आपके अंदर आ चुका है। इस वजह से मैं कहता हूं कि देखिए एक ही चीज़ को फॉलो करिए, एक लोग को फॉलो करिए, देखिए कि वो आदमी बताता क्या है, क्या जो बताता है एक्चुअल में वो चीज़ें चलती हैं कि नहीं चलती। देखिए रैंडम किसी चीज़ों के ऊपर बिलीव मत करिए, किसी के ऊपर बिलीव, जब आदमी को अपने ऊपर स्वयं बिलीव नहीं है तो दूसरे के ऊपर क्या बिलीव करेगा। कहने का ओवरऑल मतलब है, मैं भी जो सिखा रहा हूँ, जो बता रहा हूँ, इसको आप प्रैक्टिस करिए ना, आप अपने पैसे को इन्वॉल्व करके ना लाइव ट्रेड करिए। लेकिन पहले कुछ दिन आप इस यहाँ पे मार्केट में रहकर ये चीज़ सीखने की कोशिश करिए कि जो मैं कंडीशन आपको बताता हूँ क्या एक्चुअल में वो फुलफिल होती है या नहीं। धीरे धीरे आपको जैसे जैसे मेरे ऊपर बिलीव होने लगेगा, मेरी एनालिसिस के ऊपर बिलीव होने लगेगा, आप धीरे धीरे ट्रेड करेंगे, लॉसेस होंगे, कुछ लॉसेस से सीखेंगे। देखिए या तो आप लॉसेस करके सीख लीजिए या तो आप किसी को पैसा दे के सीख लीजिए, दो ही कंडीशन है। लॉसेस करके सीखेंगे आपको ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा, पैसा दे के सीखेंगे तो पहले उसको पैसा देना पड़ेगा, लर्निंग कुछ आपका कर्व बढ़ जाएगा, उसके बाद भी ऐसा नहीं कि आपको लॉसेस होने वाले नहीं है। कभी भी आपने कभी किसी ट्रेडर से नहीं सुना होगा, ऐसे ट्रेडर से जो स्टॉक मार्केट में रियल में ट्रेड करते हैं, कभी किसी ने ये नहीं बताया होगा कि आपका जो है 100% किसी चीज की एक्यूरेसी होती है। देखिए लाइफ हो, बिजनेस हो, स्टॉक मार्केट भी बिजनेस ही है, कहीं पे भी 100% की एक्यूरेसी नहीं होती है कि आप कोई काम करेंगे और उसमें 100% सफल हो जाएंगे। तो कहने का ओवरऑल मतलब यही है कि कहीं नहीं है 100% की एक्यूरेसी, तो स्टॉक मार्केट में भी नहीं है 100% की एक्यूरेसी। चीजें को समझने की आप यहाँ पे कोशिश करिए। चलिए बहुत ज्यादा लेक्चर देने की मैं लेक्चर नहीं देना चाहूंगा, बस आपको कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करता हूं। तो banknifty का ये वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट आप लोगों के सामने लगा हुआ है। जब भी मैं मार्केट के एनालिसिस करता हूं वीक में, तो वहां पे मैं क्यों वीकली टाइम फ्रेम को प्रेफर करता हूं, एक देखने का एक सेंटीमेंट रहता है कि किस टाइप की कैंडल वहां पे फॉर्म हो रही है, और वीकली कैंडल हमें क्लोजिंग <coughs> देखने को मिल जाती है, सॉरी, तो वीकली कैंडल की क्लोजिंग मिल जाती है। इस वजह से पहले हम बड़े टाइम फ्रेम से धीरे धीरे चीजों को शिफ्ट करते हुए इंट्राडे पे आते हैं कि ओवरऑल क्या रेंज है, डेली चार्ट पे क्या रेंज है, आवरली चार्ट पे कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल हैं, और 15 मिनट या 5 मिनट में किस तरीके से हमको इंट्राडे प्लान करना है। इस तरीके से पूरे चीजों को ऑब्जर्व करने के बाद तब जाके एक इंट्राडे ट्रेडर वहां पे सफल हो पाता है। चीजें समझना आपके लिए बहुत जरूरी है। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम का banknifty का चार्ट लगा हुआ है। काफी देर पहले भी मैं अप्रैल मंथ के स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि आपको यहाँ पे एक बुल रन देखने को मिल सकता है, खास करके अप्रैल मंथ में आपको एक रन तो देखने को मिलेगा। अभी भी market overall all time high को टेस्ट करके आई है। इस हाई का ये हाई जो है वो 44,156 का है और ये हाई जो है वो है 43,715 से समथिंग, यहाँ यहीं पे कहीं है। तो ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई को वीकली टाइम फ्रेम पे टच करके देखिए, प्राइस स्ट्रक्चर समझना हो तो बहुत कॉन्सेप्ट बहुत इजी वे में मैं बता रहा हूं, थोड़ा सा इस पॉइंट को आप समझने की कोशिश करिए। जब भी प्राइस अप साइड जाता है, यू टर्न अगर कोई बनाता है, प्राइस अगर यू टर्न यहां से बनाया है और दोबारा अगर प्राइस इस जगह पे पहुंचता है तो ये पर्टिकुलर एरिया इसके लिए रजिस्ट करने लगती है, ये रेजिस्टेंस की तरह वर्क करता है। तो हाई चांस होता है कि प्राइस यहां से पुल करे, उसके बाद इसको ब्रेक करे, एक कंडीशन हो गई। फिर उसके बाद दोबारा प्राइस यहां पे आएगा या ये दोबारा फिर से इसको हो सकता है कि इसी फ्लो में ब्रेक कर दे, फिर इसको रीटेस्ट करने आए। इस तरीके की कुछ कंडीशन होती है। यहाँ पे देखेंगे ऑल टाइम हाई है banknifty, ये ना सोचिए कि यहाँ पे बेरिश हो चुका है, अभी भी banknifty बुलिश है, मात्र एक प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो एक्सट्रीमली आप यहाँ पे बहुत ज्यादा अपने माइंड को समझाने की कोशिश करिए, ये जितना बड़ा बुल रन लगा है वो उसका सिर्फ एक प्रॉफिट बुकिंग है। तो हायर चांसेस यहाँ पे हैं कि मार्केट थोड़ा सा डाउन साइड आए 42,000 तक, उसके बाद फिर से रिवर्स करके ऑल टाइम हाई को भी ब्रेक कर सकता है। देखिए कर सकता है, अदरवाइज इसी रेंज में जाने के बाद फिर इस 42,000 को के लेवल को ब्रेक करेगा, तभी ये डाउन साइड आ सकता है। ये ना सोचिए कि इसी फ्लो में गिरता गिरता चला आएगा, इस तरीके से चीजें जनरली होती नहीं है। यहां तक चीजें क्लियर हो गई।
अब यहाँ पे प्राइस देखिए, ऑलरेडी bank nifty यहाँ पे एक यू टर्न यहाँ पे बनाया था, अब फिर से इसको ब्रेक किया तो अपसाइड एक मोमेंटम आया, फिर से डाउन साइड इसी लेवल के पास आ रहा है। तो 42,500 का लेवल हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है नेक्स्ट वीक में। अगर 42,500 ब्रेक करता है तो यहाँ पे भी एक इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि है 42,000। तो डाउन साइड बहुत ज्यादा रूम नहीं है। अभी जो फाइनल क्लोजिंग हमें bank nifty की मिली है वो 42,661 की मिली है। तो डाउन साइड के लिए हमारे पास अभी 600 पॉइंट का मैक्सिमम रूम है अवेलेबल, तो हम यहां तक आ सकते हैं। ध्यान से चीजों को समझने की कोशिश करिए। तो नेक्स्ट वीक में हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है, पहला हो जाता है यहाँ पे, इसको आप मान के चलिए 43,800, और डाउन साइड का जो लेवल है हमारे लिए वो है हमारे लिए यहाँ पे 42,000 का डाउन साइड। अगर आप एक ऑप्शन सेलर हैं तो इस पूरी रेंज को नेक्स्ट वीक में सेल कर सकते हैं, तो हायर चांसेस है कि यहाँ पे आपको एक डिसेंट प्रॉफिट मिल सकता है। इसी रेंज के बीच में मार्केट क्लोज हो सकती है। इस पॉइंट को आप नोट डाउन करके रख लीजिए। नेक्स्ट वीकली एनालिसिस की वीडियो जब मैं बनाऊंगा तो ये पॉइंट मैं आपसे जरूर पूछना चाहूंगा, क्या ये सिनारियो होता है। थोड़े बहुत एडजस्टमेंट करने की जरूरत पड़ सकती है, लेकिन नेक्स्ट वीक में हायर चांसेस ये हैं कि अपर साइड में 43,800 और डाउन साइड में 42,000 का लेवल हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा। इसी के बीच में हमें वीकली एक्सपायरी देखने को मिल सकती है। ओवरऑल जो रेंज हमें मिल रही है वो 1800 पॉइंट की हमें यहाँ पे रेंज मिल रही है। देखिए bank nifty के लिए 1800 पॉइंट कुछ होता नहीं है, तो समझिए तो होता भी है। 1000 पॉइंट का फॉल हमें देखने को मिला था फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में। मैं अभी आपको आगे चल के कुछ रूल्स बताने वाला हूं, चीजें आपको अभी बहुत क्लियर हो जाएं। कभी मैं अपने जर्नली जब जब अपने रूल्स को ब्रेक किया हूं, मैं आपको दिखा सकता हूं अपना जर्नल कि वहां पे मैंने बहुत बड़े बड़े लॉसेस किए हैं। इसीलिए मैं कभी भी जो रूल अपना प्लान किया हूं, ऑप्शन में मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं, और पहले मैं अपने माइंड को एक क्लियर वे में सेटअप करना चाहता हूं। इस वजह से मैं जो रूल्स बनाया उसको कभी ब्रेक नहीं करना चाहता हूं। यहां तक चीजें क्लियर हो गई कि कितने पॉइंट की हमें रेंज मिल रही है, 1800 पॉइंट की हमें रेंज मिल रही वीकली चार्ट पे। ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा डाउन साइड में 42,000 का। नेक्स्ट वीक में हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है जिसपे हमारी नजर होनी चाहिए। अब चलिए डेली टाइम फ्रेम पे कुछ बातें करते हैं, देखते हैं कहाँ पे। अब यहाँ पे देखेंगे तो मैंने क्लियर आपको डाउन साइड में बताया कि पहला एक तो सपोर्ट यहाँ पे डाउन साइड में बन जाता है 42,500। अगर 42,500 ब्रेक होता है तब हम 41,900 या 42,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल है, उसके बाद 41,800 और तक का टारगेट हम डाउन साइड में ले सकते हैं। ध्यान से चीजों को समझने की कोशिश करिए।
तो नेक्स्ट वीक में ये रेंज आप यहाँ पे सेल कर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे बहुत बड़ा सेल ऑफ आया है। Sell off in the sense बहुत बड़ी प्रॉफिट बुकिंग है, जस्ट एक प्रॉफिट बुकिंग, ये अप मूव देख रहे हैं, ये प्रॉफिट बुकिंग है। अब यहाँ पे नेक्स्ट सेलिंग का जो तो लेवल है हमको डेली चार्ट पे ही मिल जाता है। अगर 42,500 का लेवल मंडे के दिन ब्रेक होता है तो आप यहाँ पे bank nifty को सेल कर सकते हैं, पहला फर्स्ट लेवल सेलिंग का। और मैं सेकंड लेवल भी सेलिंग का ही बताऊंगा। अभी मैं सिर्फ इसको हर राइज पे सेल करने की कोशिश करूंगा, रीजन बताऊंगा, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग आई है। जब भी कि कभी भी किसी हेल्दी रन आता है तो उस हेल्दी रन का करेक्शन हमें 50%, मिनिमम 50% या 0.382% का करेक्शन चाहिए ही होता है। ध्यान से चीजों को समझने की कोशिश करिए। तो 42,500 और अपर साइड में जो लेवल है वो है 43,800 का। तो कहने का ओवरऑल मतलब है 1300 पॉइंट ये हो जाते हैं डाउन साइड में। फिर नेक्स्ट जो की सपोर्ट होगा वो होगा आपके लिए 42,000 का। यहां तक चीजें क्लियर हो गई। अब इसको धीरे से और टाइम फ्रेम को छोटा करेंगे तब चीजें और भी क्लियर होंगी, तब स्ट्रक्चर, एक्चुअल स्ट्रक्चर पता चलेगा किस तरीके से हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब चलिए आवरली चार्ट पे देख लेते हैं। सॉरी, ये 5 मिनट का टाइम फ्रेम है। अब इसको हम थोड़ा सा hourly bank Nifty hourly, sorry okay, hourly chart मुझको यहाँ पे कुछ मिस दिख रहा है। आवरली चार्ट को यहाँ पे मैं लगा के मैं चीज़ों को आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि जो चार्ट सेव किया था I think मुझको लगता है डिलीट हो चुका है। तो मैं आवरली चार्ट पे चलिए चीज़ों को समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देखेंगे bank nifty कहीं पे भी यहाँ से जो रन स्टार्ट हुआ है 38,500 से, जब ये स्विंग हाई ब्रेक हुआ था उसके बाद से स्ट्रक्चर आप समझने की कोशिश करिए, प्राइस किस वे में चलता है। हाई लगा, लो लगा, फिर से एक नया हाई, फिर से एक लो, और फिर से एक नया हाई, फिर लो, फिर से हाई। चीजें क्लियर हुई। लेकिन यहां पे देखेंगे तो यहां पे स्ट्रक्चर चेंज होने को देखने को हमें मिल चुका है। डेली चार्ट पे चीजें क्लियर हो चुकी हैं। यहां पे एक थोड़े टाइम के लिए हमें यहाँ पे सेलिंग प्रेशर दिख सकता है, क्योंकि इस पूरी इंपल्स का करेक्शन हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। चीजें आपको समझनी चाहिए। स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ, अगर यहाँ पे आप एक डाउन साइड से ट्रेंड लाइन, कभी भी आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना हो तो आपको क्या करना, मिनिमम 2 स्विंग पॉइंट चाहिए। अगर यहां से आप एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ भी करते हैं ये पर्टिकुलर यहां पे देखिए ट्रेंड लाइन किस तरीके से ब्रेक हुई है और कंफर्मेशन भी हमें मिल चुका है, लो ब्रेक हो चुका है 43,000 का। मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे अपडेट भी किया था कि ब्लड बाद स्टार्ट हो जाएगा 43,000 के नीचे। अगर 43,000 ब्रेक होता है तो एक डाउन साइड का फास्ट मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। और 43,000 ब्रेक करने के बाद जो लो लगा था वो लगा था 42,580 का। banknifty ने इमीडिएट उसी फ्लो में लो लगाया था। क्यों मैंने बताया था? क्योंकि ट्रेंड लाइन ब्रेक हो चुकी थी। बस हमें देखिए गैप डाउन ओपन हुआ, बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ, इसी लो पॉइंट से एक शार्प रिकवरी देखने को मिली। उसके बाद ये दोबारा आके जब इस लेवल को ब्रेक किया तब मैंने आपको क्लियर कर दिया था कि एक डाउन साइड का बहुत बड़ा मूव आपको मिलने वाला। जब भी आवरली स्ट्रक्चर या आवरली सपोर्ट रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो एक फास्ट मोमेंटम आपको देखने को मिलता है। अब यहाँ पे स्ट्रक्चर चेंज हो गया है। अब प्राइस अगर रिवर्स भी करेगा तो ये पर्टिकुलर एरिया 43,000 का लेवल हमारे लिए अब रेजिस्टेंस की तरह वर्क करने लगेगा। कहां पे? आवरली चार्ट पे। चीजें समझ में आई कि अब पहले डेली चार्ट में हमने क्या देखा, एक करेक्शन देखा, मतलब एक प्रॉफिट बुकिंग। आवरली चार्ट पे हमें स्ट्रक्चर मिल गया। अब आवरली चार्ट पे जब तक ये स्ट्रक्चर चेंज नहीं होगा, यहाँ पे इस तरीके का स्ट्रक्चर था, अब ये ट्रेंड लाइन ब्रेक किया, इसको स्ट्रक्चर चेंज हुआ, अब फिर से इस तरीके का आप स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा डाउन साइड में। जब फिर से आवरली स्ट्रक्चर चेंज होगा तो हमें क्लियर मिल जाएगा। तो एक इंपॉर्टेंट लेवल पे ही नजर हमें बना के रखनी चाहिए। अगर मैं इस प्रीवियस पूरी इंपल्स का करेक्शन भी काउंट करूं तो यहाँ पे हमें मिनिमम कहां तक का एक्चुअल करेक्शन मिलता है। अगर मैं फिबोनाची यहाँ पे ड्रा करता हूं तो एक्चुअल जो करेक्शन हमें मिलना चाहिए वो मिलना चाहिए 41,500, और यहाँ पे भी एक स्विंग है देखिए 42,000 का। तो 42,000 ब्रेक करेगा तो पहले 42,000 पे ही हमारी नजर होनी चाहिए, 0.382 का लेवल है। उसके बाद फिर ये भी ब्रेक करता है तो हम 41,500 तक का भी टारगेट देख सकते हैं। 41,000, 42,000 और 42,000 पे ही हमें देखना है कि क्या प्राइस का स्ट्रक्चर यहाँ पे चेंज हो रहा है। देखिए जैसे प्राइस स्ट्रक्चर यहाँ पे इस तरीके से, अब इस तरीके से प्राइस स्ट्रक्चर यहाँ पे कन्वर्ट होगा। जो भी प्राइस है इस पर्टिकुलर एरिया पे ही हमें रिवर्सल को फाइंड करना है। फिर ऊपर से एक ट्रेंड लाइन आएगी, उसके बाद यहाँ से फिर हमें रिवर्सल प्लान करना है। तो यहाँ से एक अच्छा मूव अपर साइड में आपको पोजिशनल बेसिस पे देखना होगा। अब चलिए इसको 5 मिनट में टाइम फ्रेम पे हम देखते हैं कि इंट्राडे हमें एक्चुअल में किस तरीके से प्लान करना चाहिए। इसको मैं डिलीट कर देता हूं।
और मैं इसी टाइम फ्रेम को इसी जगह पे जो सेव चार्ट किया उसको नहीं दिखाता हूं, इसी पे मैं 5 मिनट का या 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगा लेता हूं। अब आपको यहाँ पे क्लियर हो गया। यहाँ पे देखें एक क्लियर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी एक स्विंग ब्रेक हुआ है। अब सिंपली देखिए सबसे बेस्ट ट्रेड सेटअप आपको तभी मिलेगा, सबसे बेस्ट ट्रेड मंडे के दिन का सबसे बेस्ट ट्रेड सेटअप आपको तब मिलेगा। मैं अगर यहाँ पे फिफ्थ ड्रॉ कर दूं और इस लेवल को मार्क कर लूं 0.50 का, तो हमें जो लेवल मिलता है वो मिलता है 43,160 का। लेवल आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, कंडीशन मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके की कंडीशन हमें बनेगी तो हम यहाँ पे इसको सेल कर सकते हैं। डाउन साइड का ये लेवल हम मार्क कर लेते हैं जो लो पॉइंट है, किस तरीके से यहाँ पे चार्ट को प्लान करना चाहिए, किस तरीके पे से हम लेवल को यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, समझने की आप एक बार कोशिश करिएगा। आप ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा कि मंडे के दिन तीनों कंडीशन में बताऊंगा, flat, gap up, gap down. ध्यान से चीजों को समझने की कोशिश करिए। जब मैं इतना पढ़ाने के लिए, सिखाने के लिए, समझाने के लिए आपको रेडी हूं, तो आप भी यहाँ पे अपना 100% एफर्ट दीजिए, तभी आप सीख पाएंगे। मेरा यहाँ पे कुछ जाने वाला नहीं है। चलिए अब पहले फ्लैट के बारे में बात कर लेते हैं। मान लीजिए bank nifty ओपन होता है 42,600 से लेके 42,700 के बीच में, ओके। इस पर्टिकुलर लेवल पे ओपन होने के बाद अगर प्राइस अप साइड में शिफ्ट होने लगता है, higher low higher low higher low की फॉर्मेशन बनाते हुए, तब आपको किस जगह पे प्लान करना चाहिए। देखिए प्लान ये भी हो सकता है कि क्या हो कि इसी फ्लो में यहाँ पे ओपन हो जाए, ओपन होने के बाद हायर लो और इस रेजिस्टेंस को टच करे, डाउन साइड आए, फिर इसको ब्रेक कर दे। तो यहां पे सेल नहीं करना है। कंडीशन समझिए किस तरीके की कंडीशन बनेगी तब यहां पे आप सेल करेंगे। फ्लैट ओपन हुआ, ओके, और प्राइस इस तरीके से यहां पे प्राइस एक्शन क्रिएट किया, हायर लो हायर लो बनाया, यहाँ पे रेजिस्टेंस है 0.50 का लेवल, और इस पर्टिकुलर जगह पे अगर प्राइस यहाँ पे इस तरीके की फॉर्मेशन बनाता है तो इस लो के ब्रेक होने पे डाउन साइड से एक ट्रेंड लाइन भी जाएगी, ब्रेक होगा प्राइस, इसके रीटेस्ट पे आप यहाँ पे सेल कर सकते हैं, प्रीवियस स्विंग हाई का एसएल रख सकते हैं। मिनिमम एसएल के साथ मैक्सिमम टारगेट आप यहाँ पे कर सकते हैं। पहला टारगेट आपका हो जाएगा 42,580 का। सेकंड टारगेट फिर से आप यहाँ पे आपको हार्मोनिक का ABCD pattern activate होने को देखने को मिल सकता है। हार्मोनिक ABCD pattern, ये A point, बी पॉइंट, फिर इस पूरी इंपल्स का करेक्शन, सी पॉइंट, फिर इस पूरी इंपल्स का ए बी बराबर सी डी, ये मिल जाएगा आपको। मैं अगर वो जो लेवल है मैं आपको एक बार ड्रॉ करके दिखाता हूं ABCD pattern, तो किस तरीके से आप डाउन साइड में कितना तक का टारगेट, हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड आपको मंडे के दिन सबसे हाई प्रोबेबिलिटी जो ट्रेड बनने वाला है वो यही बनने वाला है कि अगर मैं यहां से इस पॉइंट को टच किया, अब मान लीजिए यहां तक आपको करेक्शन मिल जाता है, ओके 50, तो इसका जो प्रोजेक्शन होगा ऑलमोस्ट 2 के पास होगा, तो आपको डाउन साइड में 42,000 तक का टारगेट देखने को मिल सकता है। देखिए इंट्राडे में भी मिल सकता है या एक दो दिन के अंदर में आपको 42,500 तक का टारगेट देखने को मिल सकता है। फिर 42,500 पे हम देखेंगे कि किस तरीके से हमको एक्चुअल में वहां पे प्लान करना चाहिए। ओके, थोड़ा सा माउस, ओके, चीजें यहाँ पे क्लियर हो गई। हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड आपका यही बनेगा। और सेकंड पॉइंट आप समझिए क्या हो कि करेक्शन आए ही ना, फ्लैट ओपन हो इसी रेंज में और 10-15 मिनट टाइम बिताने के बाद इस लो को ब्रेक करता है, तब भी देखिए ब्रेकआउट ट्रेड है, तब भी आप इसको यहां से सेल कर सकते हैं। फर्स्ट दो कंडीशन हो गई गैप अप मतलब फ्लैट ओपन की। अब सेकंड कंडीशन मान लीजिए, चलिए गैप डाउन ओपन हो जाए, जिसके चांसेस मुझको थोड़ा सा कम दिख रहे हैं। गैप डाउन ओपन हो जाए, प्राइस सीधे ओपन हो जाए 42,400 42,500, तो वेट करिएगा प्राइस का स्ट्रक्चर किस तरीके का है, वेट करिएगा। अगर प्राइस का स्ट्रक्चर अपर साइड में आता है तो ये रेजिस्टेंस की तरह फिर वर्क करने लगेगा। इस पर्टिकुलर जगह पे आपको देखना होगा कि क्या प्राइस रिवर्स हो रहा है या नहीं। चीजें यहां तक भी क्लियर हो गई। अब चलिए मान लीजिए थोड़ा बहुत गैप अप ओपन हो जाता, 42,800 900 के पास प्राइस ओपन हो जाता है और फर्स्ट थोड़ा सा एक दो कैंडल बना के ऊपर जाता है, तब भी आपको यहां से सेल ही करना है। बाइंग का कोई लेवल अभी के लिए नहीं है। बाइंग का लेवल आपको कुछ प्रॉपर प्राइस एक्शन बनने दीजिएगा, तभी आपको बाइंग साइड का एक लेवल देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स इतना ही था एनालिसिस में। अगर कहीं से कोई भी चीज किसी भी प्रकार की मेरी समझाने में बताने में किसी तरीके से आपको कोई भी डाउट लगा हो तो एक बार वीडियो में जरूर कमेंट करिएगा। पर्टिकुलर चीजें जो नहीं समझ में आई हैं उसके बारे में पिन कर दीजिएगा, मैं दूसरी किसी नेक्स्ट वीडियो में आपको डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा। मेरा मात्र अप्रोच ये है कि आप जितना ज़्यादा सीखेंगे पैसा अपने आप मार्केट में बनने लगेगा। बस आप सीखने पे फोकस करिए, बस पैसे के पीछे भागेंगे पैसा आपको नहीं मिलने वाला है, लेकिन हाँ लर्निंग के पीछे भागेंगे तो अर्निंग अपने आप ही होने लगेगी। तो सीधी सादी बात इतनी है। तो वीडियो को यहीं पे क्लोज करेंगे। और अभी तक आप लोग वीडियो में बने हुए हैं तो फिर से मैं कह रहा हूं कि वीडियो में अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, ना अच्छी लगी हो तो डिसलाइक करिए, लेकिन कुछ ना कुछ करिए। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.